Commando के ट्रेलर से साफ पता चलता है कि Commando में रॉ एक्शन है और एक्शन भरपूर है। तो क्या ये एक्शन फिल्म भी ऑडियंस के दिलों को जीत पाएगी? आइए देखते हैं। जैसे कि टाइटल सजेस्ट करता है, Commando कहानी है एक Commando की, a very fine commando, a very accomplished commando, and that is Karan Singh Dogra, actor Vidyut Jamwal. China में वो गलती से पहुंच जाते हैं और चाइनीज ऑफिशियल्स उन्हें अरेस्ट कर लेते हैं ये सोचकर कि ये एक Indian स्पाई है। उनके जो सीनियर है इंडिया में, Darshan Jariwala in a special appearance, उनकी बहुत कोशिश है कि गवर्नमेंट इंटरवीन करे, Indian गवर्नमेंट इंटरवीन करे और उन्हें बचाए। लेकिन जो हमारे पॉलिटिशियन हैं उनका ये कहना है कि इंडिया को रिस्पॉन्सिबिलिटी ही नहीं ओन करनी चाहिए, चाहे इसके लिए Vidyut Jamwal that is commando Karan Singh Dogra की जान ही क्यों नहीं चाइना में चली जाए। ऑब्वियसली करण सिंह डोगरा को पता चल जाता है कि उन्हें बचाने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कुछ नहीं करने वाली है। जैसे तैसे वो चाइना से एस्केप कर कर भाग जाते हैं और इंडिया पहुंच जाते हैं। इंडिया में एक दिन अचानक वो सिमरत that is Pooja Chopra से टकराते हैं, जब सिमरत अपने घर से भाग रही है। और सिमरत घर से क्यों भाग रही है? क्योंकि उन्हें पता है कि अगर वो घर छोड़कर नहीं भागती है तो जबरदस्ती उन्हें शादी करनी पड़ेगी वहां के गुंडे पॉलिटिशियन ए के सेवेंटी फोर से, that is Jaideep Ahlawat से। और इसलिए सिमरत घर छोड़कर भाग रही है, उनका पीछा कर रहे हैं ए के सेवेंटी फोर के आदमी जब वो करण सिंह डोगरा से टकराती है। Karan Singh Dogra comes to the rescue of Simrat. वो ए के सेवेंटी फोर के आदमियों को खूब मारते हैं, उनकी खूब पिटाई करते हैं एंड सिमरत को वहां से बचाकर लेके जाते हैं। एक और कारण है कि करण सिंह डोगरा सिमरत की जान बचाने के लिए कूद जाते हैं और वो ये कि A K seventy four is a politician and उन्हें दूसरे पॉलिटिशियंस का भी सपोर्ट है। एंड जैसा हमने पहले बताया, Karan Singh Dogra hates politicians because एक पॉलिटिशियन के कारण उन्हें चाइना में सड़ना पड़ा एंड वहां से एस्केप करना पड़ा। तो बेसिकली करण सिंह डोगरा पॉलिटिशियंस को सबक सिखाना चाहते हैं, plus he wants to cleanse Indian politics, Indian society, and he thinks कि this is his golden opportunity. तो क्या करण सिंह डोगरा अंत में सिमरत को ए के सेवेंटी फोर से बचा पाते हैं या फिर A K seventy four gets the better of Karan Singh Dogra? इस फिल्म की कहानी, पटकथा और संवाद तीनों रितेश शाह के हैं। रितेश शाह की कहानी बहुत ही सिंपल है and it moves on a single track. It's a one track story with not too many diversions and बहुत ही फ्लैट तरीके से चलती है। एक्चुअली Commando जो है, Commando करण सिंह डोगरा, उनके स्टंट्स इतने लाजवाब हैं कि ऐसे लगता है, it may not be true but one gets the feeling that the writer has not concentrated too much on making a very entertaining drama. Of course writer Ritesh Shah ने इस एक्शन ड्रामा को गार्निश करने की कोशिश की है विद रोमांस एंड सॉन्ग्स, लेकिन रोमांस जो है, रोमांटिक ट्रैक जो है, it looks half baked and contrived और गाने जो हैं वो ज्यादा कलर ऐड नहीं कर पाते हैं। और तो और इस फिल्म में ह्यूमर भी ज्यादा नहीं है। हाँ, ए के सेवेंटी फोर बार बार जोक्स क्रैक करते हैं, लेकिन कुछ जोक्स में ऑडियंस को मजा आता है, बाकी jokes fall flat on their face. As a screenplay writer Ritesh Shah ने करण सिंह डोगरा के इस कमेंट को अपने लॉजिकल कंक्लूजन तक नहीं पहुंचाया है। When Karan Singh Dogra says that पहले वो Indian पॉलिटिशियन से बदला लेंगे, उसके बाद वो निपटेंगे चाइना से या चाइनीज ऑफिशियल से, बिकॉज चाइना वाला पोर्शन अंत में दिखाया ही नहीं गया है। On the plus side are the stunts. Film के स्टंट्स, फिल्म के एक्शन सीन्स इतने लाजवाब हैं कि आपको लगेगा कि ऐसा एक्शन आपने बहुत कम टाइम हिंदी फिल्मों में देखा है। एंड क्योंकि Vidyut Jamwal ने वो सारे स्टंट्स अपने आप किए हैं without the use of duplicates, without the use of harness और wires, and this point has been publicised. इसलिए जो लोग ये बात जानते हैं उन्हें एक्शन सीन्स में, स्टंट सीन्स देखने में बहुत बहुत ज्यादा मजा आएगा। जहां तक रितेश शाह के डायलॉग्स का सवाल है, they are reasonably good. Vidyut Jamwal impresses immensely with his agility in the daredevil stunts he performs. उनके एक्शन सीन्स लाजवाब है और ऐसे एक्शन सीन्स हिंदी सिनेमा में देखने को कम मिलते हैं। Actually Vidyut Jamwal could well go on to become a very good, a very reputable action hero, लेकिन उन्हें अपनी एक्टिंग पर ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। He has to definitely work hard on his facial expressions and body language. Pooja Chopra, उनकी डेब्यू फिल्म है, she makes a confident debut, बहुत ही कॉन्फिडेंट तरीके से वो एक्टिंग करती है and she has screen presence also. Jaideep Ahlawat, he makes for a fantastic villain, बहुत ही बेहतरीन एक्टर हैं और इस फिल्म में भी उन्होंने काम बहुत बढ़िया किया है। एक्चुअली आप उन्हें देखकर उनसे नफरत कर बैठते हैं, not just because of his acting but also because of his weird getup. Darshan Jariwala का स्पेशल अपीयरेंस है, छोटा सा रोल है, लेकिन उस छोटे से रोल में भी वो अपनी एक छाप छोड़ जाते हैं। बाकी जो सपोर्टिंग कास्ट हैं उनमें से Jagat Rawat का स्पेशल मेंशन करना पड़ेगा because he does a very fine job as the MP friend of AK seventy four.
इस फिल्म के निर्देशक है दिलीप घोष और कहना पड़ेगा कि उनका निर्देशन इफेक्टिव है because in spite of the film having a unidimensional script, script में बहुत ज्यादा हाईज एंड लोज नहीं है, उसके बावजूद ऑडियंस बंधी हुई रहती है and the audience interest remains throughout the drama. Film में संगीत मनन शाह का है and that is quite a let down because कोई भी गाना हिट नहीं है, प्लस फिल्म में गाने जब आते हैं मजा नहीं आता है। In fact the songs do not really contribute anything to the film. Mayur Puri के lyrics are fairly nice. Songs की कोरियोग्राफी की है गणेश आचार्य और फिरोज खान ने and that is also quite routine. Film का बैकग्राउंड स्कोर कंपोज किया है प्रसाद साष्टे ने एंड जिस प्रकार के स्टंट्स और एक्शंस हैं उनके कंपैरिजन में the background score is not as good. The cinematography is by Sejal Shah and must say he deserves distinction marks because उन्होंने जो स्टंट्स और एक्शन सीन्स को कैमरा में कैप्चर किया है that is indeed praiseworthy. Action scenes को कोरियोग्राफ किया है फ्रांज स्पिलहॉस और कौशल मोजेस ने and as already mentioned the action scenes are to die for. लाजवाब एक्शन सीन्स, लाजवाब स्टंट्स एंड प्लस Vidyut Jamwal ने खुद ये एक्शन सीन्स किए हैं without the use of duplicates and without the use of harness, so more credit to him and more credit to the action directors. Sets Dnyandev Indulkar के हैं and they are reasonable and Amitabh Shukla की एडिटिंग इज क्वाइट शार्प. तो ओवरऑल भले ही Commando की कहानी और पटकथा में कोई विशेष बात नहीं है, it's a very routine, very ordinary script, but क्योंकि स्टंट्स और एक्शन सीन्स इतने लाजवाब हैं, देयरफॉर सिंगल स्क्रीन सिनेमा के ऑडियंसेस को, मासेस को and even the audience of the multiplexes, उन्हें यह फिल्म पसंद आएगी। स्टंट्स एंड एक्शन सीन्स के बलबूते पर उनके वजन से यह फिल्म चल जाएगी and it will prove to be a profitable fare. जहां तक Commando के ओपनिंग का सवाल है, well it has opened very well in the single screen cinemas and कुछ मल्टीप्लेक्सेस में भी अच्छी ओपनिंग की खबर आई।